हेलो इंडिया, कैसे हो आप? फिर से मेरे नए ब्लॉग में आपका स्वागत है। और आज मैं एक बहुत ही पुरातन मंदिर में आया हूँ, जिसका आपको मैं आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। बहुत ही प्राचीन मंदिर है और पूरा जंगलों से घिरा हुआ है। katol से अराउंड 27 किलोमीटर 30 किलोमीटर पड़ता ही है। बहुत ही सुंदर वीडियो, आखिरी तक देखिएगा। चलो मैं आपको आगे बताता हूँ। ये जो पीछे मंदिर दिख रहा है फ्रेंड्स, ये है माँ भवानी का मंदिर, जो कि marksur में है। आपको मैंने वैसे बताया था marksur की katol तहसील में पड़ता है और वहीं से कुछ दूरी पर ये मंदिर है। बहुत ही जागृत मंदिर है। और आपको एक बात बता दूं कि ये जो मंदिर है माँ भवानी का मंदिर है। यहाँ इमली का एक पेड़ है और इस पेड़ के नीचे ही माँ भवानी की जो मूर्ति थी वो स्वयंभू मतलब खुद से ही यहाँ पे उत्पन्न हुई थी। और इसके पीछे बहुत ही है, मतलब उस कहानी या फिर उस कथा के बाद ही ये मंदिर इतना मतलब हाईलाइट में आया। ये जो सामने दिख रहे हैं यहाँ पे दो पेड़ है। ये जो सामने दिख रहा है ये एक पेड़ है और यहाँ पे भी पेड़ है। तो ये बहुत ही जागृत मंदिर है यहाँ पे और उस पेड़ के नीचे ही माँ भवानी विराजमान किया हुआ है। आपको एक बात बता दूं कि यहाँ पे इस साइड में यहाँ पे एक गांव था, रीठी गांव करके, जो कि अब नहीं है। डेढ़ सौ साल पहले यहाँ पे क्या हुआ था कि एक भयानक रोग आया था। उस रोग के कारण वो पूरा गांव उजड़ गया। वहाँ वहाँ पे जो था एक मतलब हनुमान जी का मंदिर, वो आज भी है और अभी भी रहेगा आगे चल के। ये जो सामने दिख रहा है यहाँ पे था वो मंदिर, और मंदिर का ऐसा है कि मंदिर ही रहा, बाकी पूरा गांव उजड़ गया, वहाँ पे कुछ भी नहीं बचा है, बस गांव के कुछ अवशेष है। और ये आपका मंदिर है, माँ भवानी का मंदिर, मैं आपको दिखाता हूँ। इस प्रकार से ये पूरा मंदिर है। और आपको एक बात बता दूँ कि इस प्रकार से ये मंदिर बना हुआ है। ये है वो इमली का पेड़, आप देख सकते हैं, बहुत ही सुंदर मंदिर है। और इस मंदिर के जस्ट सामने ही जस्ट सामने ही ये मूर्तियां बनी हुई है माँ भवानी की, आप देख सकते हैं। ये पूरी की पूरी मूर्तियां बनी हुई हैं। इस प्रकार से ये पूरी मूर्तियां हैं, आप देख सकते हैं इसकी भव्यता।
प्रचेताः। सत्यं ब्रवीमि वध इत्सतस्य नार्यमणं पुष्यति नो सखायं केवलाघो भवति केवलादी। ॐ।
इस प्रकार से ये पूरा परिसर आप देख सकते हैं। यहाँ पे छोटे-छोटे डैम बने हुए हैं। और जो राठी गांव के बारे में बताया था, रीठी रीठी, वो सामने है, वो जो दिख रहा है ये पहाड़, उसकी उस साइड में वो गांव है। और इस प्रकार से ये पूरा मंदिर का परिसर है। और जो इमली का पेड़ है वो सामने जो दिख रहा है वो इमली का पेड़ है। कहा जाता है कि ये जो मंदिर था, ये जो इमली का पेड़ है वो बहुत पुराना पेड़ है। उस समय यहाँ पे आजू बाजू पूरी खेती खेती थी यहाँ पे, और वहाँ पे वो मूर्तियाँ थी। लोग उसको पूजते थे, जो रीठी गांव के लोग थे वो यहाँ पे आके उसको पूजते थे।
और ये जो पूरा खेत था, तो खेत के मालक ने ये सोचा कि क्यों ना ये जो मूर्तियाँ है इन मूर्तियों को यहाँ पे ट्रांसफ़र किया जाए इस मंदिर में। ये जो मंदिर दिख रहा है ये गिरा हुआ कंस्ट्रक्शन है, यहाँ पे वो ट्रांसफ़र करने वाले थे, बट वो ट्रांसफ़र नहीं कर सके। उसका कारण ये था कि बस वो खोदते गए खोदते गए, आखिरी में उनको एंड नहीं मिला उन मूर्तियों का। और आखिरी में बहुत सी ऐसी चीज़ें मिली जो रघुजी भोसले जिनका साम्राज्य था यहाँ पे, और उनके काल की यानी ढाई सौ ढाई सौ साल तीन सौ साल पहले की बात है ये, शिवाजी महाराज के काल के बाद की जो जो शासक हो, हुए होंगे उनके उनके काल की बात है ये। तो वो चीज़ें मिली, तो उन चीज़ों को जो पुरातत्ववेदी रहते हैं उनको दिखाया गया, तो उनसे ये पता चला कि ये रघुजी भोसले के साम्राज्य की है, उस समय की ये चीज़ें हैं। और फिर उन्होंने यहाँ पे ट्रांसफ़र करने की कोशिश की, लेकिन ट्रांसफर बना पड़ा हुआ है, वैसे ही का वैसा ही है, और उन मूर्तियों को वहाँ से कोई हटा नहीं पाया है। कहा जाता है कि यहाँ पे बहुत ही जागरूक मंदिर है और यहाँ पे जो भी मन्नत मांगता है वो मन्नत पूरी होती है, ऐसा ही इसका इतिहास माना जाता है। उसके बाद किसी ने भी उस मूर्तियों को छेड़ने की कोशिश नहीं की। बहुत बार ऐसा हुआ कि उसको ट्रांसफ़र करने के लिए बहुत से लोग आए, यहाँ पे जेसीबी, पोकलर और बहुत बहुत बड़ी बड़ी मशीनें लगाई गई, लेकिन वो मूर्ति एक भी जगह से थोड़ी सी भी, एक इंच भी नहीं हिली। इस प्रकार से ये ऐसा कहा जाता है। और बहुत ही मतलब ये पूरा पुरातन ये एरिया भी बहुत ही पुरातन है। चारों तरफ से आप देख सकते हैं जंगलों से घिरा हुआ है, पहाड़ियों से घिरा हुआ ये एरिया है, बहुत ही सुंदर है। और माँ भवानी की कृपा से यहाँ पे बहुत ही जागृत मंदिर है। अभी भी आप देख सकते हैं बहुत से लोग आए हुए हैं जिन्होंने अभी आरती वगैरह चल रही है यहाँ पे। और ये चारों तरफ से पूरा जंगलों से घिरा हुआ है। इस प्रकार से ये पूरा एक <clears throat> टूर था मेरा, ये वीडियो था जिसमें मैंने आपको मारकसुर जो माँ भवानी मंदिर है इसके बारे में बताया। कभी आपका आना होता है तो आप आइए, katol से अराउंड थर्टी थर्टी फाइव किलोमीटर पे ये पड़ता है। बहुत ही सुंदर जगह है और जागरूक है। और यहाँ पे बहुत सी इनकी दंत कथाएँ हैं इस मंदिर के रिगार्डिंग, तो आप वो भी बता सकते हैं। यहाँ पे जो लोग रहते हैं, केयर टेकर्स है, वो बताते हैं कि ऐसा हुआ था वैसा हुआ था, लेकिन इसका कुछ मतलब साहित्यिक में ऐसा कुछ भी ऐसा लेख नहीं है। इस प्रकार से ये मंदिर है और बहुत ही अच्छा मंदिर है। आप यहाँ आइए, प्रकृति का आनंद लीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में। चलो बाय।